हेलो दोस्तों, Tulika Darshan चैनल में मैं Rama Shankar Dimri आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज के अंक में हम देखेंगे प्रवक्ता परीक्षा 2021 कला प्रश्न पत्र भाग 6 और इस भाग की जो विशेषता है, इस भाग में हम देखेंगे कुछ ऐसे प्रश्न जो इसी प्रश्न पत्र में पहले ही पूछ लिए गए थे और इन्हें दोबारा नए रूप से पूछा गया। तो शुरू करते हैं आज का अंक। 126वें क्रम पर चित्रकार का कार्यकक्ष किस कलाकार का व्यंग्य चित्र है? और विकल्प देखिए, कुर्बे, मोने, देगा और रेनोवा। चित्रकार का कार्यकक्ष जिसे द पेंटर्स स्टूडियो के नाम से भी जाना जाता है और यह बनाया था कुर्बे के द्वारा, तो विकल्प ए सही हो जाता है। 127वें क्रम का प्रश्न देखते हैं, खजुराहो के मंदिर किस शैली के उदाहरण हैं? और विकल्प देखिए, द्रविड़, नागर, गुप्त और मौर्य। तो जो खजुराहो के मंदिर हैं यह नागर शैली के मंदिर हैं जिन्हें चंदेल राजाओं ने निर्मित किया था, तो विकल्प बी सही हो जाता है। और 128वें क्रम पर जो प्रश्नों से देखते हैं, कलाकार निहाल चंद्र द्वारा बनाई गई बनी ठनी कहाँ की चित्रकृति है? और विकल्प देखिए, किशनगढ़, बूंदी, नागौर और अजमेर। तो हम सभी को पता है कि जो बनी ठनी चित्र है यह किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्र है और इसे निहाल चंद्र द्वारा बनाया गया था, तो विकल्प ए सही हो जाता है। और अगर आप इसी प्रश्न पत्र के 112वें क्रम का प्रश्न अगर देखें, जहां पर बनी ठनी किस कला शैली की चित्रण वस्तु थी यह पूछा गया था, तो इस प्रकार अगर आप देखें तो एक ही प्रश्न को दो अलग-अलग तरीकों से एक ही प्रश्न पत्र में पूछा गया था। और एक सौ उनतीसवां प्रश्न देखिए, भारत में किस स्थान पर महाभारत के आख्यान तराश कर बनाए गए हैं? और विकल्प देखिए, मदुरई, विजयनगरम, महाबलीपुरम और तिरुवल्लुपुरम। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है महाबलीपुरम। और यहाँ पर रथ मंदिरों के निर्माण पांच पांडवों के प्रतिनिधि के रूप में किए गए हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है सी, महाबलीपुरम। जब चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भारत की यात्रा पर थे तो प्रधानमंत्री उन्हें महाबलीपुरम की यात्रा पर ले गए थे और वहीं पर बहुत सारे कार्यक्रम उन्होंने किए भी थे। 130वां प्रश्न है, जॉन वॉन आइक किस कलात्मक काल के कलाकार थे? और विकल्प देखिए, पुनर्जागरण काल, बाइजेंटाइन, प्रभाववाद और घनवाद। तो जॉन वॉन आइक जो थे वे पुनर्जागरण काल के कलाकार थे, तो विकल्प ए सही हो जाता है। 131वां प्रश्न देखते हैं, ट्राजन का स्तंभ किस सभ्यता का कलात्मक उदाहरण है? और विकल्प देखिए, ग्रीक, रोमन, बाइजेंटाइन और गौथिक। तो जो ट्राजन का स्तंभ है जिसे टार्जन्स कॉलम कहा जाता है, यह रोमन कलात्मक यह रोमन सभ्यता का कलात्मक उदाहरण है, तो विकल्प बी सही हो जाता है। एक सौ बत्तीसवें क्रम का प्रश्न देखते हैं, किस काल के ग्रंथों में विद्य चित्र, अविद्य चित्र, रस चित्र और धूलि चित्र का वर्णन मिलता है? और विकल्प देखिए, उपनिषद काल, कुषाण काल, मौर्य काल और राजपूत काल। तो विद्य, अविद्य, रस और धूलि चित्रों का वर्णन कुषाण कालीन ग्रंथों में मिलता है, तो विकल्प बी सही हो जाता है। और एक सौ तैंतीसवें क्रम का प्रश्न है कि पंडित क्षेमेंद्र के किस ग्रंथ में 300 से अधिक कलाओं का उल्लेख किया गया है? और विकल्प देखिए, कामसूत्र, शुक्रनीति, कला विलास और नाट्यशास्त्र। तो इस प्रश्न का उत्तर हम इस प्रकार ढूंढ सकते थे, कामसूत्र वात्स्यायन ऋषि द्वारा लिखा गया था, शुक्रनीति शुक्राचार्य द्वारा और नाट्यशास्त्र भरत मुनि के द्वारा। तो बचता है कला विलास, जिसे पंडित क्षेमेंद्र ने लिखा था और इसी कला विलास ग्रंथ में 300 से अधिक कलाओं का उल्लेख किया गया था, तो विकल्प सी सही हो जाता है। एक सौ चौंतीसवां क्रम का प्रश्न है, पंचमढ़ी के चित्रों की खोज किसने की? और विकल्प देखिए, बाड्रिक, पिगाट, डी एच गार्डनर और डब्ल्यू एंडरसन। तो पंचमढ़ी की चित्रों की खोज डी एच गार्डनर द्वारा की गई थी, तो विकल्प सी सही हो जाता है। एक सौ पैंतीसवें क्रम का प्रश्न है, माइकल एंजेलो के मूर्तिशिल्प पिएटा की ऊंचाई कितनी है? और विकल्प देखिए, 160 सेंटीमीटर, 165 सेंटीमीटर, 170 सेंटीमीटर और 175 सेंटीमीटर। तो माइकल एंजेलो की जो मूर्तिशिल्प पिएटा है उसकी ऊंचाई है 175 सेंटीमीटर, तो विकल्प डी सही हो जाएगा। तो छत्तीसवें क्रम का प्रश्न है, नाट्यशास्त्र के लेखक का नाम बताइए। तो विकल्प देखिए, वात्स्यायन, भरतमुनि, भामा और मम्मट भट्ट। हम सभी को पता है कि नाट्यशास्त्र के लेखक भरत मुनि जी थे, तो विकल्प बी सही हो जाता है। तो आपने देखा होगा कि इस प्रवक्ता प्रश्न पत्र में बहुत ही इजी सवालों को भी दे दिया गया है। और एक सौ सैंतीसवें क्रम का प्रश्न है, स्वच्छंदतावाद का संबंध किससे है? और विकल्प देखिए, कलाकार की निजी भावना, शास्त्रीय शैली, आदर्शवाद और परंपरागत कला। तो जो स्वच्छंदतावाद जो नाम है इसमें ही हमें पता चल जाता है कि इसमें स्वच्छंद यानी कि खुले रूप में स्वतंत्र छोड़ने की बात कही गई है। और इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाता है कलाकार की निजी भावना, तो विकल्प ए सही हो जाता है। और एक सौ अड़तीसवें क्रम का प्रश्न देखते हैं, फ्रेस्को का अर्थ है। विकल्प देखिए, भित्ति चित्र, भित्ति चित्रण की विशेष पद्धति, लघु चित्र और अर्धचित्र। तो फ्रेस्को का अर्थ होता है भित्ति चित्रण की विशेष पद्धति, तो विकल्प बी सही हो जाता है। और फ्रेस्को जो विशेष पद्धति है इसकी भी दो प्रकार हैं, फ्रेस्को सेको, फ्रेस्को ब्रूनो। जो फ्रेस्को सेको होता है उसे सूखी भित्ति पर कार्य किया जाता है, फ्रेस्को ब्रूनो में गीली भित्ति पर कार्य किया जाता है।
एक सौ उनचालीसवां प्रश्न देखते हैं, दृष्टि लघुता का संबंध है प्रकाश से, परिप्रेक्ष्य से, रंग से और पोत से। तो जो दृष्टि लघुता का संबंध होता है वह होता है परिप्रेक्ष्य से। विकल्प बी सही हो जाएगा। एक सौ चालीसवें क्रमांक का प्रश्न देखते हैं, किन चित्रों में स्वप्न और यथार्थ को दिखाया गया है? विकल्प देखिए, भाववादी, अति यथार्थवादी, घनवादी और उत्तर प्रभाववादी। तो स्वप्न और यथार्थ को जो दिखाया गया था वह दिखाया गया था अति यथार्थवादी चित्रों में। तो विकल्प बी सही हो जाता है। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, प्रभाववाद का मुख्य तत्व क्या है? विकल्प देखिए, रंग प्रयोग, रेखांकन, विषय चयन और प्रकाश का बदलता प्रभाव। तो प्रभाववाद का जो मुख्य तत्व है वह होता है प्रकाश का बदलता प्रभाव। और प्रभाववाद में जो प्रकाश के बदलते प्रभाव को ही चित्रों में विशेष स्थान दिया गया था और इसी के कारण इसे प्रभाववाद का नाम पड़ा था। तो विकल्प डी सही हो जाता है। और एक सौ बयालीसवां प्रश्न देखते हैं, चक्राकार रेखाएं कैसा प्रभाव उत्पन्न करती हैं? विकल्प देखिए, संघर्ष, स्थिरता, स्थायित्व और गति। तो जो चक्राकार रेखाएं होती हैं यह गति का प्रभाव उत्पन्न करती हैं। तो विकल्प डी सही हो जाता है। और एक सौ तैंतालीसवें क्रम का प्रश्न देखते हैं, भारतीय शिल्प षडंग के लेखक कौन हैं? विकल्प देखिए, अविंद्रनाथ टैगोर, यामिनी राय, नंदलाल बोस और अमृता शेरगिल। तो भारतीय शिल्प षडंग के जो लेखक हैं वह हैं अविंद्रनाथ टैगोर। विकल्प ए सही हो जाता है। एक सौ चौवालीसवें क्रम का प्रश्न देखें, फाववाद का मुख्य चित्रकार कौन था? विकल्प देखिए, पिकासो, गोया, मातिस और रेम्ब्रा। तो फाववाद का जो मुख्य चित्रकार था वह था मातिस। विकल्प सी सही हो जाएगा। एक सौ पैंतालीसवें क्रम का प्रश्न देखें, अल्तामिरा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? और विकल्प देखिए, इटली, फ्रांस, स्पेन और इंग्लैंड। तो अल्तामिरा की जो गुफाएं हैं यह हैं स्पेन में स्थित। तो विकल्प सी सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न देखें एक सौ छियालीसवें क्रम का, क्रिटिक ऑफ जजमेंट के लेखक का नाम बताइए। और विकल्प देखिए, कांट, क्रोचे, अरस्तु और प्लेटो। तो क्रिटिक ऑफ जजमेंट जो पुस्तक है इसके लेखक हैं कांट। विकल्प ए सही हो जाता है। एक सौ सैंतालीसवें क्रम का प्रश्न देखें, इच्छा पूर्ति के सिद्धांत का आधार है मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, रस और सौंदर्य शास्त्र। तो इच्छा पूर्ति का जो सिद्धांत है उसका आधार है मनोविज्ञान। विकल्प ए सही हो जाता है, क्योंकि जो हमारी इच्छाएं हैं वो हमारे मन से ही प्रारंभ होती हैं।
एक सौ अड़तालीसवें क्रम का प्रश्न देखें, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या बताइए। और विकल्प देखिए आठ, नौ, छः और दस। तो भरत मुनि के अनुसार जो रसों की संख्या है वह है आठ, विकल्प ए सही हो जाता है। एक सौ उनपचासवां प्रश्न देखें, सिंधु घाटी से चित्रांकन के उदाहरण मिले हैं कागज पर, दीवारों पर, कपड़ों पर और पात्रों पर। तो सिंधु घाटी के जो चित्रांकन के हमें उदाहरण मिले हैं वह मिले हैं पात्रों पर, क्योंकि यहाँ से जो खुदाइयाँ हुई सिंधु घाटी की क्षेत्र में, वहाँ पर जो हमें मृदभांड और बर्तन मिले हैं उन पर चित्रकारी की गई है। तो इसलिए सिंधु घाटी के जो चित्रांकन के उदाहरण मिले हैं वह पात्रों पर मिले हैं। तो विकल्प डी सही हो जाता है। एक सौ पचासवें क्रम का प्रश्न देखें, पारदर्शी पद्धति में उच्च प्रकाश दिखाते हैं। विकल्प देखिए मध्यम तान द्वारा, सफ़ेद रंग से, कागज खाली छोड़कर और काले रंग से। तो पारदर्शी पद्धति में उच्च प्रकाश दिखाते हैं कागज खाली छोड़कर, विकल्प सी सही हो जाता है। और आप सभी दर्शकों के लिए एक प्रश्न है, गढ़वाल शैली के प्रसिद्ध चित्रकार मौलाराम किस भाषा में साहित्यिक रचना करते थे? तो आपको वह भाषा बतानी है जिसमें चित्रकार मौलाराम अपनी साहित्यिक रचना लिखते थे, क्योंकि वे इतिहासकार और कवि भी थे। तो आपको वह भाषा बतानी है जिसमें वे रचना करते थे। और अपने जवाब आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। तो यह था आज का हमारा अंक, जिसमें आपने लोक सेवा आयोग उत्तराखंड के कला प्रवक्ता परीक्षा 2021 का भाग 6 देखा और इसमें हमने देखा कि किस प्रकार कुछ सरल प्रश्नों को दिया गया था और कुछ प्रश्नों को दोबारा अलग रूप से पूछ भी लिया गया था। तो आज का अंक आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। नए वीडियो पाने के लिए अपने बेल आइकन के नोटिफिकेशन को हमेशा ऑन रखिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं प्रवक्ता भर्ती परीक्षा के बचे हुए प्रश्नों के साथ अगले अंक में। तो तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।